एक वार, एक छोटे जहे कस्बे विच, सैम, तीना अते जहन नाम दे तेन सब तो चंगे दोस्त रहिंदे सन। सैम एक बहादर अते जुझारू मुंडा सी, तीना चतुर अते तेज सी, अते जहन दा दिल दियानता अते हासानाल परिया होया सी। उना ने एक ठे होके खुशगवार बहरी गतीविधियां दी खोज कीती अते उस विच पाग लिया। जदों हो रंगीन पुला अते खुशाल पंचिया नाल परे एक सुंदर काहदे मैदान विच चल रहिसी। सैम ने एक चोटे मारण नू दिखिया जो कंगडवाले जंगल विच जानदा है। उना दिया अखा मिलिया अते उस पल उना नू पता लगिया कि उना दा अगला सहस मिल गिया है। उना दे दिला विच उच्छा परियसी जदों उरहस में जंगल विच पहुँचे। उना उच्छे उच्छे रुक्ष चुल्दे हुए पेर पाव दा सफा लिख दे सन। मोटी छत विच्चो सूरज दी रोश्नी दा रस्ता लभन दी कुशेश कर रही सी जिस नाल रोश्नी अते परचामे दा एक मनमुहक खेड पैदा हो रहा सी। उना दी जंगल विच यात्रा ने कई शांदार खोजा दिखाया। उना ने गहरिया अते खरगोशा नाल मुलाकार किती जो उना दी हर हरकत नू उच्छुकता नाल देख रही सन। उना ने एक शाखा ते बैठे एक समझदार बुढ़ा उल्लू नालवी मिलिया, जो उनानू सलाम दिता अते बच्चे हसन लगे। हर कदम नाल जंगल कूमना मुश्किल हो गिया। दोस्ता ने एक कुमन वाले रस्ते दी पालना कीती जो उनानू जंगल विच डूंगे ले गिया। उनाने मैप लेना पोल गय सन। सिरफ आपनी हुनर ते परोसे करदे होए अन जाने रहा ते जान दी कुशिश कीती। अचानक अकाश अशुव हो गिया, अते काले बदल छा गय सूरज नू टाक लिया। जंगल विच गरज दी आवाज सुन के बच्चे बिना बरसात दे नाल ही सुनाई दिन दी सी। उनादे दिला विच कवराहट पैदा हों लगी जदो उनानू पता लगिया की उगोंभन। उनादे यां हस्सानू चिंतदे विचारा विच बदल दिता। पर उनादे डर्विच वी उँ एकठे रहंदे सन हत पास करके एक दूजे नू परुसा दिन दे सन की सब ठीक हो जावेगा। उनादी दोस्ती ने उनानू किसे वी चुनती नाल मुकाबला करन दी ताकत दिती। बरसात होई जिस कारण उना दे कपड़े पेज गए अते रस्ता गंदा अते सलखन वाला हो गया। उनानू एक विशाल ओक दे रुख दे हेट सहाइता लैंड आ कोई होर विकलप नहीं जी। सैन ने आपने बैक पैक नाल एक अस्थाई छत बनाई जो उना दोस्ता नू मींटो बचांगा सी यूस अव नाल इंस्टेद अव दी वर्तुव के। उनानू एक कठे होन दौरान तीना दी चालाख सोच फेर देन नू बचाया। उसनू जंगल विच एक लुके होए खजाने बारे उस दे दादा दादी ने सुनाई सी जिस बारे उसनू यार कीता मेग इत मौ अलुक वेर। इसनू लभन ले ब्रिल के रादी नाल उसने प्रस्ताव दिता कि उनेडे दे बहसन वाले बरूक दी आवाज दा पालन करन। नमे उच्छाह नाल उँ आपने सफर नू फिर शुरू कर दिता। बरूक दी आवाज नाल निर्देशत होए उनाने एक लुके होए जादूई बलेड नू लब लिया। बरसात रुक गई सी अते एक चंगदार रैंबो आसमान विच फैलिया गया सी जिमे की उनानू इस गुपत परिसर विच सवागद करदा है। गलेड दे विच एक पुराणी तूल मच्छी नाल टक्की हुई चाती सी। ये हूँ केमती खजान सी जिस बारे तीना दे दादा दाधी ने गल कीती सी। बहुत उच्छा नाल उनाने चाती खोली अते इस नू चंगदार रतन अते चंगदार सिक्किया नाल परिया होया पाया। उनादे साहस ने उनानू एक अचिद इनाम दित्ता सी। पर जदो उन्हाने खजाने नू विख्या, ता उन्हानू अहिसास होया, कि उन्हादा असली खजाना एक दूजे अते उन्हादा साजा बंधन सी. खुश दिल नाल, उन्हाने चाती नू अचुता चड़न दा फैसला किता, इविश्वास कर दिया कि इजादूई जंगल दा है. उन्हाने जदो जादूई जंगल तो बाहर निकले, उन्हानू एक समाजेक महसूस होया, अते अभार्दी पावना शामल होई. उस पल जंगल उन्हानू आशिर्वाद दिन्दा जाप दसी. नमे जजबे नाल, उँ आपने कदम वापसी दे रस्ते नू खोज लिया. जदो उन्हाने जंगल तो बाहर आये, ता उन्हाना दा परिवार अते दोसत बेजबई नाल उडीख कर रहे सन. जदो उन्हाने आपने बचियानू सकती नाल जफी पाई, ता उन्हाना दे मापियां दे गाला ते खुशी दे हंजू वही गए. उन्हानू आपने छोटे योधियां दी अध्भुत यात्रा दे बारे जान कर हैरानी होई. उस दिन तो बाद, सैम, तीना अते जोहन लई जंगल एक बहुत खास याद बढ़ गया. वो अकसर बाहरी इलाकियां विच वापस आजान दे सन, आपने असाधारन साहस बारे कहानियां साजियां कर दे सन. हर वार वो आसमान नू देखदे ही, एक इंदर्धन देखन नाल ही, उना दे चहरे ते खुशी दी मुस्कराहट आजानी सी, डान्दी सी, की जंगल ने उना नू एक तवफा दिता सी, जो की किसे वी खजाने तो वल्द कीन्ती सी. आते इस तरह, जंगल विच उना दे असाधारन साहस दी कहानी, उना दे चोटे शहर विच एक लेजंडरी कहानी बन गई. सैम, तीना आते जोहन ने हर किसे नू दोस्ती, बहादरी आते हर एक एक वेक्ती विच होन वाले जादू दी शक्ती दी सिक्र दिते.